लोकसभा चुनाव नजदीक हैं, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों के नामों की दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी, लेकिन इस लिस्ट में उत्तर प्रदेश से एक भी नाम शामिल नहीं किया गया। अब सवाल यह है कि आखिर उत्तर प्रदेश के नामों को होल्ड क्यों किया गया? दरअसल कल शाम भारतीय जनता पार्टी की दूसरी लिस्ट को लेकर उत्तर प्रदेश के वर्तमान सांसदों की धड़कनें और तेज हो गई, जब इनकी उम्मीदें अब भाजपा की तीसरी सूची से जुड़ चुकी है, क्योंकि कल जो लिस्ट आई उसमें भाजपा के UP से किसी भी उम्मीदवार का नाम शामिल नहीं किया गया था। अब उम्मीद की जा रही है कि उत्तर प्रदेश के प्रत्याशियों के नाम की जो तीसरी लिस्ट आएगी उसी में उस, उनके नाम घोषित किए जाएंगे। इसी के साथ उत्तर प्रदेश में न सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान सांसद बल्कि एनडीए गठबंधन में शामिल दलों की भी धड़कनें बढ़ी रहेंगी। लेकिन इन सबके बीच सबसे अहम सवाल यह है कि आखिर देश में सियासी महत्व रखने वाले प्रदेश के उम्मीदवारों को इतना इंतजार क्यों करना पड़ रहा है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी इस बार लोकसभा चुनाव में राष्ट्रीय लोकदल, अपना दल सोनेलाल, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी यानी कि सुभासपा और निषाद पार्टी के साथ चुनावी मैदान में उतर रही है। अब ऐसे में एनडीए में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तो लगभग तय हो चुका है। सूत्रों की अगर माने तो सुभासपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर और अपना दल अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल अभी भी बीजेपी से सीटों को लेकर बातचीत कर रहे हैं। ऐसे में बीजेपी ने UP को होल्ड किया है। बीजेपी ने गठबंधन के तहत रालोद को दो सीटें दी है, जिनमें से बागपत और बिजनौर की सीट भी शामिल है। ये दोनों सीटों से रालोद अध्यक्ष ने अपना कैंडिडेट भी उतार दिया है। वहीं अपना दल एस को दो और सुभासपा को एक सीट दी गई है, जबकि निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और UP सरकार में मंत्री डॉक्टर संजय निषाद के बेटे प्रवीण निषाद को भारतीय जनता पार्टी के ही निशान पर यानी कि कमल पर चुनाव लड़ाया जा रहा है। अगर बात करें दिग्गज नेताओं की तो इस लिस्ट से पीलीभीत, सुल्तानपुर और केसरगंज का फैसला होना था, जिसमें पीलीभीत से सांसद हैं varun gandhi, सुल्तानपुर से सांसद menka gandhi और केसरगंज से सांसद बृजभूषण शरण सिंह से लेकर कानपुर संसदीय सीट से उम्मीदवारों के नाम पर अंतिम निर्णय की उम्मीद लगाई गई। हालांकि ऐसा दूसरी लिस्ट से नहीं हो सका। सियासी गलियारों में चर्चा है कि इस बात की कि बीजेपी में अब भी कुछ प्रत्याशियों के नामों को लेकर असमंजस की स्थिति है। इनमें पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दूसरी पूर्वांचल और एक अवध की भी सीट शामिल है। हालांकि इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं का कहना है कि किसी भी प्रकार का कोई असमंजस नहीं है। जल्द ही चुनाव कमेटी की बैठक के बाद उत्तर प्रदेश की सीटों पर भी फैसला कर दिया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी से जुड़े सूत्रों की अगर माने तो चुनाव समिति की बैठक में उत्तर प्रदेश की सीटों को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है, इसी वजह से उत्तर प्रदेश की सूची जारी नहीं की गई।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।